मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ वो ये कहते हैं कि सुबह और शाम को अगर जो आप ये दोनो नियम पालन नहीं कर पातें किसी कारण से करें तो बहुत अच्छा, नहीं कर पातें तो वो ये कहते हैं कि 10 मिनट के लिए वज्जरासन में जरूर बैठ जाएं, सुबह और शाम दोनो सुबह का नियम अगर आप पालन नहीं कर पातें माने विश्रान्ती नहीं ले पारें किसी कारण से और शाम का भी नियम पालन नहीं कर पा रहे हैं, दो घंटे तक आपको सोना नहीं है, किसी भी कारण से, कारण कुछ भी हो, तो वो ये कहते हैं, वज्जरासन में जरूर बैठ हैं 10 मिनट, वज्जरासन आप सब समझते हैं, यह ऐसे, पैर पीछे करके, बस, 10 मिनट बैठ ज किया जाने वाला आसन है, वो ये एक ही है, बाकी कोई आसन आप नहीं कर सकते हैं, और महरशी पतंजली कहते हैं, महरशी पतंजली बागवट के बाद के हैं, महरशी पतंजली कहते हैं, कि अगर वज्जरासन में कोई बैठता है, तो शरीर बिलकुल वज्जर के जैसा ही होत वज्राप समस्ते एकदम कठोर मजबूत अब मैंने हिंदुस्तान के कई लोगों को देखा गांदी जी को तो मेरे आँखों से नहीं देखा शुबाकान जी ने देखा है गांदी जी घंटों घंटों वज्रासन में बैठते थे गंटों घंटों घंटों और आप देखो कोई आसन नहीं करते थे कोई प्राणायाम नहीं करते थे सुबह घूमने जरूर जाते थे लेकिन हमेशा ये वज्रासन में जब मौका मिला बैठ गए जब मौका मिला बैठ और घंटों घंटों तीन-तीन घंटे तो लोगों ने उनको देखा बिना हिले-डुले वज्रासन में बैठके चिठी लिख रहें किताब पढ़ रहें वगरा वगरा तो दस मिनट तो क्निवनतम करें ही जादा से जादा अगर आप कर सकें समय समय पर वजरासन में बैठते रहें तो शरीर की बहुत सारी क्रियाएं एकदम दुरुस्त रहते दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करके जाएं